इस वीडियो मैं आपसे बात करने वाला हूँ लाइब क्यू एन आंसर के बारे में बहुत सारे question and answer आप लोगों ने मेरे से पूछा जो भी doubts सारी चीज़े इस वीडियो में clear होने वाली है तो अगर आप मेरे चैनल के regular viewer हैं और आप लोगों के जितने भी doubts से तो वीडियो कों तक देखिए मैं भी आप सभी लोगों के doubts में clear करने की कोसिस करूँगा doubts जब तक रहता है तब तक हम लोग कहीना कहीं फसे होते हैं और आगे की चीज़े proper way से वो वो visuality नहीं दिखती अगर हमारा doubt clear ना हो तो तो मैं ये particular video ये content आप लोगों के doubts clear करने के लिए बना रहा हूँ तो चलिए वीडियो को start करते हैं सबसे पहले बहुत सारे लोगों का comment है और सभी लोगों को thank you जिनके comment मैं cover कर पा रहा हूं उनको और जिनके comment मैं cover नहीं कर पा रहा हूं उन सभी लोगों को धन्यवाद और आप लोगों का प्यार and support इसी तरीके से रहना चाहिए और इसी तरीके से रहा तो काफी आगे तक हम लोग जा सकते हैं तो चलिए particular content की तरफ चलते हैं कि क्या comments आई हुए हैं तो मैं फटाफट सिर्फ comment पढ़ूँगा और नाम वगयरे मैं यहाँ पे एक एक का नहीं वो करूँगा तो आप लोग अपना अपना जो भी doubt से वो clear कर लिजेगा simple सी अगर मैं नाम लेता हूं तो यह particular सारे viewer को लगए कि particular उसी का answer है लेकिन अगर मैं नाम नहीं लेता किसी का तो इससे यह पता चलेगा कि एक technical query थी जो कि हम सभी को सीखना जरूरी था तो सबसे पहला question आता है कि sir IOT का course कब से start करेंगे तो IOT का course मैं within one month एक महीने के बाद एक महीने तक आते आते मैं start कर दूंगा और 110% आप लोगों का IOT पे सारे courses मिलें अगला comment आता है it is possible to upgrade windows server to 2K19 from windows server 2K12 येस बिलकूल आप upgrade कर सकते हैं 2012 से 2019 पर और इन सारी चीज़ों पर कैसे करना है आप करिएगा technet.com की website पे इसका सारा solution है अगर नहीं कर पाते हैं तो please मेरे को बताईए का मैं इसका proper solution या एक particular वीडियो बना दोगा क्योंकि इस पर मैंने वीडियो नहीं बनाया हुआ है thank you so much comment करने के लिए अगला दिया नाइस explanation why GC and infrastructure master role not work together अच्छा इन सारी चीजों के लिए तो इसका particular दोनों वीडियो प्रॉपर वे से देखोगा कि बहुत बड़ा concept है और मैंने 5 master operation role और जो भी हमारा GC global catalog service होती है explain करा हुआ है configure किया हुआ है एक repository होती है और वो हमारा repository का ही एक content information होता है तो काफी बैतर तरीके से आप उसमें समझ पाएंगा thank you so much comment करने के लिए अगला आता है comment please create video on DNS configuration in sentoias sentoias पे DNS की configuration बहुत ही जी है मैं आपको बिलकुल वीडियो बना दूँगा ऐसे ही comment और सारी चीजों को मैं चाहता हूँ कि आप लोग मेरे से सवाल करो पूशते रहो सारी चीजों को मैं बता दूँ कि अगर आप साइबर सेक्यूरिटी इंडिय और या अथिकल हैकर बनना चाहते तो इसके लिए 12th BCA, BBA and BTEC की नीड नहीं होती यह एक skill है आप अच्छे से computer को समझ जाते हैं तो आसानी से कर सकते हैं आपको मैं एक चीज बता दूँ कि बहुत सारे ऐसे hackers, ethical hackers दुनिया में हैं जो की 12th तक भी नहीं पड़े हुएं बट उन्होंने अपनी skill, अपनी programming, अपनी interest को computer field में दिखाया और बहुत ज़्यादा time दिया coding सीखा, हर चीज को एक उसको passion मना लिया, एक तरीके का, नहीं होता है, die hard एक तरीके से उसको वो कर लिया जिसके थ्रून लोगों ने इतनी बड़ी achievement को हासिल किया, तो आप भी जरूरी नहीं है, कोई भी degree हो, कोई भी चीज हो, आप असानी ethical hacking कर सकते हैं और आगे कोई भी problem नहीं होती है, यह skill है, जितना ज़्याद आप इस पे काम करते हैं, उतना ज़्याद आपका development होता है जैसे ही बहुत सारे लोगों के बहुत से सवाल हैं, और सभी लोगों को thank you, एक चीज मैं बता दू, कि लोग 12th के बाद अपने career को नहीं समझ पाते हैं कि करना क्या चाहिए, IT में आना चाहते हैं, IT mathematical hacker बनना चाहते हैं, एक IT engineer बनना चाहते हैं, network administrator बनना चाहते हैं, server administrator, बह अगर आप 12th pass हैं, तो कही ना कहीं से आप अपना computer course start कर दो, computer course मैं ज्यादा नहीं बोलूँगा, one year का time दो basic concept को समझने के लिए, basic concept में जैसे Windows 10 क्या है, Windows 7 क्या है, Linux को कैसे चलाते हैं, networking क्या होती है, topology कितने तरीके की होती है, network काम कैसे करता है, IP addressing क्या होता है, hardware part को समझ start कर दो, and उसके बाद आप इन सारे basic concept के साथ, office का use कैसे, software installation कैसे होता है, backup कैसे होता है, जब ये सारी चीज़े आप सीख जाते हैं, उसके बाद आसानी से आप कोई भी certification courses करके अपना IT का career start कर सकते हैं, और simple सी एक बात है, IT में इतना ज़्यादा scope है, आप BTEC करने के बाद एक बार के लिए आप घर पे बैठ सकते हैं, आप jobless हो सकते हैं, लेकिन आप IT में एक बार घुस गए, proper way से आपने अपना interest दिखाया, हर चीज आप करने को ready हो गए, या एक तरीके का certification, एक interest दिखा कर आप उन सारी चीजों पर काम कर रहे हैं, तो कहीं न कहीं आपको opportunity मिलन है मिलने, इतनी जादा vacancy है, इतना जादा opportunity है इन सारी चीजों में, बस आपके पास skill हो, तो कोई भी आपको opportunity देने को तैयार हो जाता है, कोई भी company में आप selection ले सकते हैं, आसानी से, even then, BTEC, BSC और ये सारी चीजों की आपको जरूरत नहीं होती है, बढ़ हाईर opportunity post के लिए कहीं न कहीं degree भी माहने रखती है, तो इन सारी चीजों के साथ में, ये सारे जो comment और इन सारी चीजों के साथ, जो भी doubt होते हैं, बहुत सारे लोगों को मैंने mail के through reply कर दिया, और बहुत सारे लोगों को मैंने text के through reply कर दिया है, बाकी कोई भी doubt होता है, तो आप मेरे को बाईएगा मिलते हैं next video में जाने से पहले एक चीज बता दूँ अगर ethical hiking सीखना चाहते हैं तो video का description link check करें जहां पर आप complete ethical hiking सीख पाएँगे तो चलिए गाइज मिलते हैं next video में thank you and goodbye